RAJASTHAN में सात सीटों पर उपचुनाव हो गए, नतीजे आ गए, विधायक बन गए। इसके बाद भी सियासी पारे में बिल्कुल भी जो है ठंडक नहीं। ऐसा क्यों? क्योंकि सात सीटों में से पांच सीटें जो है बीजेपी ने जीत ली और एक सीट कांग्रेस के पाले में जा गिरी और एक बीएपी के पाले में। कांग्रेस के पाले में जा गई, लेकिन कांग्रेस का फायदा हो नहीं हो नहीं पता, लेकिन भाजपा का फायदा होता हुआ दिख रहा है। दौसा से डीसी बैरवा की जीत और भाजपा के लिए एक नया मुकाम। इसलिए ऐसा कह सकते हैं क्योंकि किरोड़ी लाल मीणा जो है भाजपा के काफ़ी जो है दिग्गज नेता रहे हैं, लेकिन एकजुट जो है भाजपा का किरोड़ी लाल मीणा से नाराज चल रहा था। किरोड़ी लाल मीणा के इतने सक्रिय होने के बाद उनके भाई को जो है जगमोहन मीणा को दौसा से हराने वाले डीसी बैरवा ही हैं जिन्होंने जीत हासिल की है। डीसी बैरवा जो है वो कहते हैं कि किरोड़ी लाल मीणा के जो सारे वादे होते हैं वो झूठे होते हैं, सारी बातें होती हैं वो झूठी होती हैं, क्योंकि जो किरोड़ी लाल मीणा है उन्होंने लोकसभा चुनाव के बाद आ, कहा था कि वो अपना इस्तीफा देंगे। इस्तीफा तो दे दिया लेकिन मंजूर नहीं हुआ। वो जो बोलते हैं वो करते हैं। अब समझ में नहीं आ रहा है कि वो इस्तीफा मंजूर क्यों नहीं हो रहा। इसी के साथ बातचीत के दौरान जो है डीसी बैरवा कहते हैं कि अभी कुछ ही दिन पहले किरोड़ी लाल मीणा की तबीयत खराब हो गई थी। तबीयत ज़्यादा ख़राब होने के दौरान ही वो तंज कसते हैं कि तबीयत तो ख़राब होनी ही थी, क्योंकि चुनावी हार को वो जो है पचा नहीं पाए, बदहज़मी और एसिडिटी ज़्यादा हो गई, इसलिए उनकी तबीयत ख़राब हो गई। बैरवा शनिवार को टीकाराम जूली के जन्मदिन के अवसर पर अलवर में मौजूद थे और वहां पर मीडिया से बातचीत के दौरान वो सरकार पर सियासी हमले के दौरान कई सारी बातें बोलते हैं। अब आप सोचेंगे ये है कौन डीसी बैरवा? डीसी बैरवा आज से नहीं, राजनीति का हिस्सा काफ़ी वर्षों से है। वो पंचायत समिति के प्रधान भी रह चुके हैं और उनके जो पिताजी थे वो भी प्रधान रह चुके हैं और उनकी पत्नी भी प्रधान है। तो ये डीसी बैरवा अब जो है दौसा के विधायक के रूप में चुने जा चुके हैं। वहीं किरोड़ी लाल मीणा भी कुछ कम नहीं है। किरोड़ी लाल मीणा भी जो है लगातार अपनी बातें करते हैं, लगातार जो है मंच पर कहते हैं कि मंच शेयर कर लेंगे। तो इस बात का जवाब देते हुए जो विधायक डीसी बैरवा हैं नवनिर्वाचित, वो कहते हैं मंच तो शेयर हो ही जाएगा, पहले आप अपनी ओर देखो। अपनी ओर देखने का मतलब ये है कि भाजपा के सभी जो एक तरफा नेता हैं वो एकजुट होकर जो है किरोड़ी लाल मीणा से नाराज हैं। तो किरोड़ी लाल मीणा भी कुछ कम नहीं है, वो शायराने अंदाज में भाजपा को ही जो बिना निशाना बनाए किसी को भी वो कुछ कहते हैं, वो भी आप सुन लीजिए। किरोड़ी ने अपने ट्विटर पर लिखा, खेला हूं मैं सदा आग से अंगारों के गांव में, मैं पलता फलता आया जहरीली फुफकारों की छांव में, इतने कांटे चुभे कि तलवे मेरी छलनी हो गए, चलने का है जोश भला फिर भी मेरे पाँव में, बहुत है बढ़िया कि मुझे मार दे, नहीं मौत में इतना दम है, कब्र मज़ारों की औकात ही क्या, सूरज मुझसे आंख मिलाता घबराता है, चांद सितारों की औकात है क्या।
ये जो एक इन्होंने शायराने अंदाज में भी ट्विटर पर पोस्ट लिखा, वो इसका जो सीधा मतलब है वो ये निकल के आता है कि भाजपा की जो एकजुट तरफा जो इनसे नाराज हैं उनकी तरफ वो कहते हैं कि जो अगर मेरे भाई के हार का सामना करना पड़ा तो वो सब भाजपा के वो सारे पदाधिकारी हों, भाजपा के कार्यकर्ता हों, बिना किसी का नाम लिए वो सीधा संबोधित करते हैं उन्हें, उनके ओर इशारा करते हैं कि आज अगर जीत का जो है जश्न मना रहा डीसी बैरवा है तो भाजपा के कारण। तो डीसी बैरवा भी कहीं कहते हैं कि इससे कांग्रेस को फायदा मिले ना मिले, लेकिन भाजपा को जो है फायदा मिल गया होगा, क्योंकि भाजपा के जो सीएम डिप्टी सीएम हैं उनके गले से फांस निकल गई।